दोस्तो वाटर स्लाइड में स्लाइड करना हर किसी को अच्छा लगता है लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे वाटर स्लाइड मोजूद हैं जिन में बैटना हर किसी के बस में नहीं है कुछ लोग तो इनकी उचाई देखकर ही वापस आ जाते हैं आज हम आपको कुछ ऐसे ही कड़ी के घर में से निकलता है बारा मंजिल उचाई वाले इस वाटर स्लाइड में केवल भादूर लोगी बैठ सकते हैं सो किलोमेटर परती घंटा की रफतार से यात्रियों को नीचे की और लाने वाले इस जूले में यात्रियों को बहुत ही खतरनाक डर का अनुभा होता है इस जूले से आप 118 फिट का सफर तैक करते हुए पाढ़ के आसपास के बहुत सुन्दर सुन्दर नजारों का अनन भी ले सकते हैं इनसानों ये जूला ब्राजिल के बीच वाटर पार्क में बना हुआ है और ये दुनिया की तीसरी सबसे उची वाटर स्लाइड है चोदा मंजिल उचाई वाले इस वाटर स्लाइड में बैठने से लोगों की रूह काप जाती है ये वाटर स्लाइड एकदम सीधा है लीप ओफेद वाटर स्लाइड ये वाटर स्लाइड बाहमा के एटलांटिस पैराडाइज आईलेंड पर बना हुआ है इस जूले की सबसे खतरनाक बात ये है कि ये वाटर स्लाइड जूला खतरनाक शार्क के बीच में से होकर गुजरता है यानि जब राइडर उपर से नीचे पूल की तरफ आते हैं तो उन्हें बीच में एक स्विमिंग पूल से होकर गुजरना पड़ता है जहां पर बहुत सारी खतरनाक शार्क गुमती रहती हैं 69 फिट लंबी शीशे की टनल में बुखी शार्क के बीच में से गुजरते हुई यात्रियों का दिल धहल जाता है और वो दोबारा यहां पर आने की नहीं सोचते L2 ये वाटर स्लाइड ओस्ट्रिया में है और ये दुनिया की पहली डबल लूप वाली वाटर स्लाइड है इस वाटर स्लाइड में यात्रियों को एक डिब्बे में खड़ा कर दिया जाता है और फिर बटन के दबाते ही यात्री 40 फिट तक 90 डिगर के कौन पर नीचे आते हैं उसके बाद गुमावदर रास्तों से होते हुए सीधे स्विमिंग पूल में जा गिरते हैं किली मैंजारो ये वाटर स्लाइड ब्राजिल के रियो शेर के बाहर बनी हुई है ये दुनिया की दूसरी सबसे उची वाटर स्लाइड है ये वाटर स्लाइड 163 फिट उची है लगबक 17 मंजिल की उचाई वाल इस वाटर स्लाइड में केवल वही लोग बैठना पसंद करते हैं जो एड्रेनेलीन का मजा लेना चाहते हैं ये वाटर स्लाइड ग्यातरियों को 60 डिगरी के कोन पर केवल 5 सेकंड में 100 किलोमेटर परती घंटा की रफतार से नीचे ले आती है इस वाटर स्लाइड पर चड़ने वाले 20 लोगों में से केवल एक आदमी ही इसमें सफर कर पाने की हिमत कर पाता है बाकी 19 आदमी इसकी उचाई देखकर ही वापस आ जाते हैं